Hello everyone, welcome back to Kiran kaur's kitchen. तो आज मैं आपके साथ holi special, Summer Special बहुत ही टेस्टी रिफ्रेशिंग सी ड्रिंक की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसमें आपको ठंडाई फ्रूट कस्टर्ड का टेस्ट मिल जाएगा और साथ ही में हम इस ड्रिंक की प्रीमिक्स बना करके तैयार कर लेंगे, जिससे आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हो। फिर जब आपका मन चाहे बस आप पाँच मिनट में इसे बना करके और इसे सर्व कर सकते हैं। तो हमेशा की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी। तो सबसे पहले यहाँ पर हम मिक्सर ग्राइंडर जार ले लेंगे। इसमें हम 1 कप भर के चीनी ऐड करेंगे। तो सेम कप से आधा कप हम इसमें Custard Powder ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने वेनिला फ्लेवर का Custard Powder लिया है, बहुत ईजीली ये मार्केट में मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर मैंने कुछ dry fruits लिए, तो यहाँ पर काजू, बादाम, मेलन सीड्स, पिस्ता और इलायची ले लिया है। आपके पास अगर कोई भी dry fruits इन इनमें से अवेलेबल ना हो तो आप उसे स्किप भी कर सकते हो। तो सारी चीज़ों को हमें ऐड कर लेना है मिक्सर ग्राइंडर जार में और ढक्कन लगा कर हम इसका एक फाइन सा पाउडर पीस करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने पीस लिया है, बहुत ही फाइन पाउडर यहाँ पर हमारा बन करके तैयार हुआ है। तो इसे हम निकाल लेंगे एक मिक्सिंग बाउल में। तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से हमारा प्रीमिक्स बन करके तैयार है। अब इसमें हम थोड़े से dry fruits ऐड कर लेंगे बारीक कट काट करके, बादाम, पिस्ता, ताकि इसकी लुकिंग भी बढ़िया हो, देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। साथ ही में थोड़े से केसर ऐड कर देंगे इसमें, इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा हो जाएगा और साथ ही में कलर भी बढ़िया आ जाएगा। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो है प्रीमिक्स बन करके तैयार है। तो इसे हम स्टोर कर लेंगे एक एयरटाइट कंटेनर में। तो यहाँ पर मेरे पास कांच का जार है, इसमें मैं इसको ऐड कर लूँगी सारे मिक्स को। तो आराम से आप इसे एक महीने तक इस तरह से स्टोर करके रख सकते हो। समर में, गर्मियों में इसे बना करके आप एक बार रख लें। उसके बाद उसके बाद जब आपका मन करे आप झटपट से बहुत ही एनर्जी से भरपूर रिफ्रेशिंग सा ड्रिंक बना करके सर्व कर सकते हो। तो यहाँ पर एयरटाइट कंटेनर में ही इसको स्टोर करना है। तो फ़िलहाल हम आज ड्रिंक बना करके तैयार कर लेंगे। तो इसमें से मैं चार बड़े चम्मच हमारा जो प्रीमिक्स है निकाल कर एक कटोरी में ले लूँगी। तो देखिए यहाँ पर निकाल ली मैंने चार चम्मच भर के। उसके बाद हम इस जार को अच्छे से बंद करके रख देंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने दूध ले लिया है। तो ये दूध जो है एक लीटर से थोड़ा सा कम है, सेवन साढ़े सात सौ एम एल दूध यहाँ पर मैंने चढ़ा लिया है गैस पर। आप चाहो तो कच्चा दूध भी ले सकते हो या फिर उबला हुआ भी ले सकते हो, लेकिन एक बार तो हमें इसे उबालना ही है। तो यहाँ पर थोड़ा सा दूध ठंडा ही मैंने निकाल लिया। उसमें हम चार चम्मच जो हमने प्रीमिक्स निकाल लिया था ना, ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो ठंडे दूध में ही इसे मिलाना है। आप चाहो तो दूध के जगह ना पानी का भी यूज़ कर सकते हो। तो दूध को हमने उबलने के लिए छोड़ा हुआ है, जब तक दूध हमारा उबलेगा तब तक हम ये वाला काम कर लेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर दूध में भी एक उबाल आ चुका है। तो एक बार चला लेंगे अच्छे से, दूध को थोड़ा सा पकने देंगे एक से दो मिनट तक।
और देखिए दूध यहाँ पर हमारा बढ़िया से पक चुका है। अब इसमें हमने जो प्रीमिक्स को घोल के रखा हुआ था ना, वो ऐड कर लेंगे और चलाते जाएंगे ताकि लम्स ना बने। तो बस दो से तीन मिनट तक हमें इसे पकाना है। बहुत ज़्यादा हम इसे गाढ़ा नहीं करेंगे ताकि ठंडा होने के बाद ना ये और ज़्यादा गाढ़ा होगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे पका लिया दो से तीन मिनट तक। उसके बाद इसमें हम थोड़े से ना गुलाब की पंखुड़ियाँ ऐड करेंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती हैं। आप चाहो तो गुलाब जल का भी यूज़ कर सकते हो। तो बस दो मिनट तक हम इस मिक्स को पका लेंगे। तो देखिए पीछे से इस तरह से बढ़िया से इसमें कोटिंग आ गई है। इतना ही थिक रखना है, इससे ज़्यादा थिक हम नहीं करेंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इस मिक्स को अच्छे से ठंडा कर लेंगे पंखे के नीचे। उसके बाद हम इसे फ्रिज में रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे फ्रिज में रख करके ठंडा कर लिया है। अब इसमें थोड़े से आइस क्यूब्स ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद हम इसे इस तरह से सर्व कर लेंगे ग्लासेस में। तो देखिए यहाँ पर मैंने चारों ग्लासों में अच्छे से सर्व कर लिया। अब थोड़ा सा हम इसे गार्निश कर देंगे बारीक कटे हुए बादाम पिस्ता के साथ, ताकि इसकी लुकिंग बहुत ही बढ़िया हो जाए। साथ ही में थोड़े से ना गुलाब की पंखुड़ियाँ भी मैंने इसके ऊपर इस तरह से गार्निश कर ली हैं, देखने में काफ़ी बढ़िया लगती हैं। तो इस होली पर आप भी ज़रूर ये वाली ड्रिंक बनाएं। मेहमान जो है आपसे पूछ कर जाएंगे कि आपने कैसे इस ड्रिंक को बनाई। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.